दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। आपके साथ चर्चा करने चला हूं haryana की राजनीति की, haryana की राजनीति में खासकर चौधरी बीरेंद्र सिंह डूमरखां की राजनीति के बारे में। चौधरी बीरेंद्र सिंह डूमरखां जो अभी तक भारतीय जनता पार्टी में हैं, BJP के बड़े नेता हैं, पूर्व मंत्री रहे हैं केंद्र सरकार के, मोदी सरकार के अंदर, और पिछले दिनों यानी कि 2 अक्टूबर को चौधरी बीरेंद्र सिंह ने अपनी आवाज़ सुनाई थी। हालांकि अपनी आवाज़ तो उन्होंने सुनाई थी भाजपा के बड़े नेताओं को, उनकी आवाज़ भाजपा के बड़े नेताओं तक पहुंची या नहीं पहुंची, उनकी आवाज़ और कई जगह पहुंची। उनकी आवाज़ का जो रिएक्शन हुआ आपको वो भी बताऊंगा और साथ-साथ आपको ये बताऊंगा कि आखिर चौधरी बीरेंद्र सिंह अब करेंगे क्या, क्योंकि उनकी आवाज़ जहां जानी चाहिए थी वहां पहुंची नहीं है और जहां पहुंची है उसका भी जो रिएक्शन आया है वो चौधरी बीरेंद्र सिंह के फेवर में नहीं है। आपको बात बताते हैं शुरू से वही कि 2 अक्टूबर को चौधरी बीरेंद्र सिंह ने एक रैली की और उस रैली का उससे पहले महीनों तक उन्होंने प्रचार किया। उस रैली का नाम था मेरी आवाज़ सुनो। बिना झंडे बिना डंडे की रैली थी, यानी कि देश के राष्ट्रीय ध्वज के नाम पर वो रैली चली थी। तिरंगा उस रैली के अंदर लहराया गया था और उस रैली के अंदर चौधरी बीरेंद्र सिंह ने यह कहा था कि ये जनता की रैली है, इसके अंदर कोई नेता नहीं होंगे। नेता नहीं थे उस रैली के अंदर, जनता के लोग थे और चौधरी बीरेंद्र सिंह के समर्थक थे। चौधरी बीरेंद्र सिंह ने उस रैली में अपनी आवाज़ सुनाई और जो उनकी आवाज़ सुनाने का लब्बो लुआब था, जो उनकी बात थी, बहुत सारी बातें उन्होंने कही, राजनीति को लेकर, खेती को लेकर, किसानी को लेकर, युवाओं को लेकर बहुत कुछ बोले। लेकिन जो बोले वो मुख्य वो ये बोले कि अगर BJP ने जननायक जनता पार्टी के साथ गठबंधन नहीं तोड़ा तो मैं फिर BJP में नहीं हूं। ये बात उन्होंने बहुत जोर देकर कही थी, तालियों की गड़गड़ाहट भी हुई थी, लोगों ने चौधरी वीरेंद्र सिंह जिंदाबाद के नारे भी लगाए थे। लेकिन आज 11 दिन हो गए, चौधरी वीरेंद्र सिंह अगला फैसला क्या करेंगे, लोगों की नज़र उस पर टिकी है। और इस बीच में जो चौधरी बीरेंद्र सिंह ने अपनी आवाज़ सुनाई थी, जो मैंने आपको पहले ही बोला कि जिन लोगों को उन्होंने अपनी आवाज़ सुनाई थी, लगता है वहां तक तो पहुंची नहीं, और जिन लोगों के पास पहुंची वो उनकी पार्टी के नेता हैं और उनकी ही सरकार के नेता हैं, यानी कि जो BJP और JJP गठबंधन की सरकार है, जिस पार्टी के BJP के वो नेता हैं, उस गठबंधन सरकार के नेताओं के बयान भी आए और उसके साथ-साथ उनकी अपनी पार्टी के नेताओं ने भी उनकी आवाज़ को सुन करके अपनी आवाज़ दी, अपनी बात कही। कुछ और पार्टियों के नेता भी बोले। चौधरी बीरेंद्र सिंह की जो आवाज़ थी सबसे पहले वो दिग्विजय चौटाला के कानों में पहुंची और दिग्विजय चौटाला ने अगले ही दिन एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके चौधरी बीरेंद्र सिंह से कहा, क्योंकि आपको ध्यान होगा कि बीरेंद्र सिंह ने उस रैली के मंच से जननायक जनता पार्टी पर भ्रष्टाचार के बहुत बड़े-बड़े आरोप लगाए थे।
कहा था कि इस सरकार के अंदर जो jjp के नेता हैं आठ से दस परसेंट कमीशन लेते हैं। ये कहा था कि अगर कोई सीधा जाए तो कमीशन आठ परसेंट है और किसी की मार्फत जाए तो कमीशन दस परसेंट हो जाता है। बहुत गुस्सा हुए दिग्विजय चौटाला, हालांकि बड़ी शालीनता से अपनी बात कही। ये कहा कि अगर आपके पास कोई सबूत है तो लाइए, और अगर नहीं ला रहे हैं तो आप गलती माफ़ी मांगिए, और नहीं तो फिर हम अदालत में जाएंगे। चौधरी वीरेंद्र सिंह ने भी कह दिया कि जाओ अदालत में जाओ, कौन रोक रहा है आपको, वहाँ देख लेंगे हम भी। हालांकि चौधरी वीरेंद्र सिंह को दिग्विजय चौटाला ने उनके बड़े सम्मान के साथ कहा कि हमारे दादा की उम्र के हैं, लेकिन उनको जाने क्यों एक पैंतीस साल के युवा से डर लगता है। और ये बात ठीक थी कि जो चौधरी वीरेंद्र सिंह का जो भाषण था दो अक्टूबर का, या उससे पहले जो बोल रहे थे, वो तो यही साबित करता है कि उनको पैंतीस साल के उस युवा यानी कि जो haryana के उप मुख्यमंत्री हैं dushyant chautala से उचाना को लेकर डर लगता है खासकर। और उचाना को लेकर के उनका जो चौधरी वीरेंद्र सिंह का जो डर है और जो उन्होंने कहा, तो आपको उसको इस बात को समझ लीजिए कि राजनीति के अंदर सिटिंग गेटिंग का फॉर्मूला चलता है, यानी कि जो जीता वो सिकंदर, जो जीता हुआ है उसका दावा मजबूत होता है। और अब क्योंकि एनडीए का पार्ट है jjp और BJP दोनों, और अगर जननायक जनता पार्टी और BJP दोनों विधानसभा का चुनाव कहीं गठबंधन में लड़ते हैं तो मान लिया जाए कि dushyant chautala की उचाना सीट पर jjp का सबसे पहला दावा होगा जो बनता भी है। आज dushyant chautala वहां से विधायक हैं और बहुत बड़े अंतर से चुनाव जीते थे। और dushyant chautala की अगर कहें तो लोकप्रियता में क्या कमी है क्या नहीं है तो क्षेत्र की जनता अच्छा से बताएगी। और क्षेत्र की जनता भी जब चुनाव का परिणाम आता है तो ज़्यादा पता चलता है, क्योंकि जनता भी आज नेताओं से बहुत आगे है। जब तक जनता को नेताओं से काम है, यानी कि जब तक कोई सत्तासीन है तो जनता उसके साथ रहती है, और जब सत्ता जाती है तो पता लगता है कि आखिर जनता के मन में था क्या। कई बार जनता के मूड में क्या है, जनता के मन में क्या है, वो सामने आता नहीं। इसलिए आप मान के चलिए कि अगर गठबंधन होता है तो फिर जननायक जनता पार्टी को उचाना की सीट मिलेगी। और यही परेशानी है चौधरी वीरेंद्र सिंह की dushyant chautala को लेकर। जो दिग्विजय चौटाला ने कहा कि आखिर पैंतीस साल के युवा से परेशानी क्या है, तो परेशानी तो यही है और वाजिब परेशानी है, क्योंकि उचाना चौधरी वीरेंद्र सिंह का गढ़ है और उ-, उस उचाना के अंदर चौधरी वीरेंद्र सिंह की और dushyant chautala, दिग्विजय चौटाला, अजय चौटाला, इस परिवार की, यानी कि पूरे चौटाला परिवार की, बड़े चौटाला यानी कि ओम प्रकाश चौटाला जी के समय से ही दोनों परिवारों में ठनती है। आज भले ही चौधरी वीरेंद्र सिंह ओम प्रकाश चौटाला जी की रैली में जा रहे हों, लेकिन इन्हीं ओम प्रकाश चौटाला को वीरेंद्र सिंह ने लोकसभा के चुनाव में हराया था और इन्हीं ओम प्रकाश चौटाला ने वीरेंद्र सिंह को विधानसभा के चुनाव में हराया था। लेकिन कहा जाता है कि राजनीति में कोई स्थायी दोस्त और दुश्मन नहीं होता। जो dushyant chautala है वो अभय सिंह चौटाला के लिए भी और वीरेंद्र सिंह के लिए भी समान रूप से पीड़ादायी हैं। दोनों को इनसे समान रूप से परेशानी है।
लेकिन एक और जो बात मैं आपसे कहने जा रहा हूं वो ये थी कि एक तो आवाज़ पहुंची दिग्विजय चौटाला के पास, और जिन नेताओं के पास चौधरी वीरेंद्र सिंह की आवाज़ पहुंची उन सब ने अपने सुर अलग दिए, किसी ने उनकी आवाज़ में आवाज़ नहीं मिलाई। चौधरी वीरेंद्र सिंह की आवाज़ मुख्यमंत्री मनोहर लाल के पास भी पहुंची तो मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा कि भ्रष्टाचार के मामले को लेकर के उनकी जो सरकार का रुख, सरकार का रवैया बड़ा सीधा है कि भ्रष्टाचार पर कोई टॉलरेंस नहीं है। अगर वीरेंद्र सिंह जी के पास कोई बात है तो सबूत के साथ आए। और इसके साथ मनोहर लाल जी ने ये भी कहा कि वीरेंद्र सिंह जी की असली परेशानी उचाना है। उस आवाज़ को सुना ओपी धनखड़ साहब ने भी, यानी कि जो BJP के प्रदेश अध्यक्ष हैं, और ओपी धनखड़ साहब ने कहा कि जितना दिया है उनको चौधरी वीरेंद्र सिंह को BJP ने, उनको एहसान फरामोश नहीं होना चाहिए, उसको एहसान मानना चाहिए। ओपी धनखड़ साहब ने कहा कि उनको राज्यसभा का सदस्य बनाया, उनको केंद्र में मंत्री बनाया, उनकी पत्नी को विधानसभा का टिकट दिया, विधायक बनाया, दो बार टिकट दिया, उनके पुत्र को सांसद का टिकट दिया, सांसद बनाया, बहुत कुछ दिया। और जहां से वो आए थे कांग्रेस से, उससे तो बहुत कुछ ज़्यादा दिया। चौधरी वीरेंद्र सिंह के लिए रामविलास शर्मा भी बोले। रामविलास शर्मा यानी कि बड़े पंडित जी ने कहा कि आपको कांग्रेस ने निकाला था, हमने तो आपको संभाला, इसलिए आपको ठीक से रहना चाहिए। चौधरी वीरेंद्र सिंह के बारे में सरकार में जो वजीर हैं रंजीत सिंह चौटाला, उन्होंने भी बोला। रंजीत चौटाला ने कहा कि वैसे तो मेरी से उम्र में बराबर के हैं, मेरे मित्र हैं, लेकिन साथ साथ ये भी तंज कस दिया कि अगर राजनीतिक मंच पर जाया जाता है तो मन बनाकर जाया जाता है, शर्तों पर कार्यकर्ता नहीं रुकते। जो आप शर्त रख रहे थे, अगर आपको कुछ फैसला करना था तो करके जाते। आपको एक बात बताएं कि जो वीरेंद्र सिंह की जो मन की बात है, ये वैसे बहुत दिन पहले सुन ली थी प्रेमलता जी ने भी। और प्रेमलता जी से जब एक उचाना में थी, उनसे पूछा गया था एक बार कि आपके पति यानी कि चौधरी वीरेंद्र सिंह के जो बयान आते हैं, तो उन्होंने कहा कि सब जगह जाके देख लिया, कहीं कुछ को नहीं रखा। लेकिन इसके बाद भी 2 अक्टूबर को चौधरी वीरेंद्र सिंह ने अपनी आवाज़ सुनाई। उनकी आवाज़ को चौधरी उदयभान ने भी सुना और चौधरी उदयभान ने ये कहा कि कांग्रेस के साथ वीरेंद्र सिंह ने क्या किया, ये वीरेंद्र सिंह खुद सोचें, और अगर वो कांग्रेस में आते हैं तो उनको लेने का फैसला पार्टी का आला कमान करेगा कि उनको पार्टी में लेना है या नहीं लेना। हालांकि वीरेंद्र सिंह ने उसके जवाब में कहा था कि उदयभान को पूछता कौन है। चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा भी बोले थे, उन्होंने भी चौधरी वीरेंद्र सिंह के बारे में कहा था कि भाई हमने तो खूब मान सम्मान दिया, बाकी जैसा होगा देख लेंगे। यानी कि जहां जहां आवाज़ पहुंची, किसी ने उनकी आवाज़ में आवाज़ नहीं मिलाई। शायद उनकी आवाज़ आम आदमी पार्टी के सुशील गुप्ता तक नहीं पहुंची। वैसे आपको बात बताएं एक और कि जो इससे पहले एक रैली हुई थी 2 अक्टूबर 2022 को, और उस रैली के मंच पर अभय सिंह चौटाला भी थे, उस रैली के मंच पर सुशील गुप्ता भी थे, उस रैली के मंच पर रामविलास शर्मा भी थे और भी कई नेता थे। और उस रैली के मंच से भी वीरेंद्र सिंह जी ने कई बातें कही थी। जिक्र आया था सुशील गुप्ता जी का भी कि सुशील गुप्ता कभी वीरेंद्र सिंह के बहुत नज़दीकी रहे हैं, उनके शागिर्द रहे हैं।
अब क्या वो आवाज़ सुशील गुप्ता तक पहुंची है क्या? और क्या सुशील गुप्ता जी अब उनको आम आदमी पार्टी में आने का न्योता देंगे? क्या birender singh आम आदमी पार्टी में जाएंगे? क्योंकि वो तो कह चुके कि जब अगर गठबंधन है तो मैं नहीं हूं, और गठबंधन कम से कम अभी तो है। अब चौधरी वीरेंद्र सिंह ने ये शर्त में ये नहीं बताया था कि वो गठबंधन कब तक बर्दाश्त करेंगे, कब तक झेलेंगे, कि गठबंधन कब तोड़ेंगे, और क-, कोई टाइम लिमिट नहीं थी, सिर्फ एक शर्त रखी थी। अगर वो BJP के लोग शर्त नहीं मानते, भाजपा का आला कमान भी शर्त नहीं मानता, जो फिलहाल ऐसा ही दिख रहा है, तो फिर चौधरी वीरेंद्र सिंह का क्या फैसला होगा? क्या चौधरी वीरेंद्र सिंह आम आदमी पार्टी में जाएंगे या फिर चौधरी वीरेंद्र सिंह अभय सिंह चौटाला के झंडे तले जाकर के इंडियन नेशनल लोकदल से राजनीति करेंगे? क्या होगा? चौधरी साहब ने अपनी आवाज़ तो सुना ली, लेकिन उस आवाज़ का जो परिणाम क्या होगा, उस आवाज़ का रिजल्ट क्या निकलेगा, नज़र लोगों की उस पर है। नज़र हमारी भी है और नज़र आपकी भी है कि आखिर चौधरी वीरेंद्र सिंह अब अपना अगला फैसला क्या करेंगे, कैसा फैसला हो सकता है, क्या वो कर सकते हैं, क्या वो अपना नया निर्णय ले सकते हैं, क्या वो पार्टी छोड़ेंगे, क्या वो किसी और पार्टी में जाएंगे, आखिर क्या होगा? इन सब सवालों के जवाब तब मिलेंगे जब चौधरी वीरेंद्र सिंह कोई नया फैसला लेंगे और प्रयास हम करेंगे जानने का कि वो क्या हो सकता है, और कोशिश करेंगे कि सबसे पहले आपको बताएं। इस सब के लिए बस वही कि हमारे साथ जुड़े रहें, देखते रहें Desh Rojana, और हमारे यूट्यूब चैनल को अगर आपने लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करें, हमारे फेसबुक पेज को आप फॉलो करें, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी हमसे जुड़ें, हमारी वेबसाइट पर जाकर भी आप हमारे बारे में देख सकते हैं। बस Desh Rojana के तमाम लिंक्स पर रह करके हमारे साथ जुड़े रहें, हमें देखते रहें, पढ़ते रहें और सुनते रहें। नमस्कार, धन्यवाद।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।